है आइ गाईश आज कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको पताऊंगो किसे जी एफेक्स टूल का यूज कर सकते हैं पब जी मुटाइल के लिए तो सबसे पहले हमें जी एफेक्स टूल चाहिए तो Play Store में जाओ और Play Store में आपको GFX tool मिल जाएगा और यहां पर search करो GFX tool for PUBG और यहरा first tool इसको हमें install करना है GFX tool को तो install कर लो, दो MB का है, थोड़ा सही टाइम लगेगा, 1, 2, 3 और यह installing को लग गया और install होने के बाद बस इसको open करो, और permission दे दो, allow कर दो इसको files ठीक है उसके बाद यहां पर हमें version select करना है, तो हमें select करना है 0.10.5 और ads आती रहती हैं इसमें बीच में और resolution यहां पर मैं चूज करूँगा 960 और graphics यहां पर मैं चूज करूँगा, इसमें smooth और आप अपने phone के recording यहां पर चूज कर सकते हो, अगर high end है तो आप higher graphics चूज कर सकते हो, अगर छोटा मोटा सा phone है तो smooth यहां फिर आप balanced ले सकते हो और fps यहां पर हम लेंगे 60 fps और anti rising यहां पर हम 2x देंगे ठीक है, और इसके बाद styles यहां पर आप अपनी मर्जी से कोई भी choose कर सकते हो, मैं यहां पर realistic choose करूँगा, और आप इन options को change कर सकते हो, हर बार try कर सकते हो, लग लग option फिर आपको पता लग जागा कि आपके लिए यहां पर मैं shadows को disable रखोंगा, आपके मर्जी अगर आपका phone low end है तो आप disable ही रखो, फिर GPU optimization, enable, फिर save controls, इसको भी enable करो, फिर बस accept पर क्लिक कर दो, accept पर क्लिक हो गया, फिर से आड़ गई और अब आप games को run कर सकते हो, यहां पर ठीक है, तो बस इतना ही था इस वीडियो में Thank you so much for watching, please like, share and subscribe, bye bye, take care, और इनमें आप changes करके देखेगा, हर बार changes करके देखना GFX टूल में, फिर आपको अपने phone के लिए best setting पतलग जाएगी, क्योंकि मेरे phone अलग है, आपका phone अलग होगा, तो हो सकता है, जो मेरी setting ही वो काम ना करे, आपकी खुद की setting काम करे, तो अलग बार इनम, भाई तीक्यू.